हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज हम बात करने वाले हैं TDPG College में आपके एंट्रेंस एग्जाम फॉर्म फिल होना स्टार्ट हो गया है। जी हाँ स्टूडेंट्स, आज हम बात करने वाले हैं TDPG College के विषय में, जहां पे आपके 2024 एडमिशन सेशन के लिए आपके एंट्रेंस एग्जाम फॉर्म फिल होना स्टार्ट हो गया है। आइए स्टूडेंट्स, आज इस टॉपिक पे काफ़ी डिटेल में डिस्कस करने जा रहे हैं। तो यहाँ पे आप देखेंगे, यदि आप TD College में एडमिशन चाहते हैं तो आपको हर एक पॉइंट पे हमने यहाँ पे वीडियो बना लिया है। किसी अन्य वीडियो को या कहीं अन्य जगह से आपको जाने के लिए जरूरत नहीं पड़ेगा, क्योंकि आज देखिए हम कौन-कौन से पॉइंट पे कवर करने वाले हैं। सबसे पहले जैसा हमने आपको बताया, TD College में एंट्रेंस एग्जाम फॉर्म 2024 आपका जारी हो गया है। उसके बाद बात करेंगे कि TD College में कौन-कौन से कोर्सेज चलते हैं। साथ ही साथ बात करेंगे कि जो वेटेज होता है वो आप कैसे TD College में वेटेज पाएंगे। इसके बाद हम बात करेंगे जो आपका एग्जाम टाइप होता है वो कैसा होता है। उसके साथ साथ हम बात करेंगे जो आपके क्लासेस हैं, क्लासेस के बाद कितने number of seats TD college में अवेलेबल हैं, किस सब्जेक्ट्स के लिए। आज हम लोग इस टॉपिक में काफ़ी डिटेल में डिस्कस करें। साथ ही साथ जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है फीस, कि TD College में आप यदि एडमिशन कराएंगे तो आपको कितना फीस देना पड़ेगा। तो कहने का मतलब हर एक टॉपिक को आज हमने यहाँ पे कवर किया है। आइए स्टूडेंट्स, वीडियो को हम स्टार्ट करने जा रहे हैं। तो वीडियो को आप स्टार्ट करने से पहले जोरदार तरीके से हम लोग क्या करेंगे, लाइक करेंगे, सभी फ्रेंड्स के साथ शेयर करेंगे। और जो भी स्टूडेंट फर्स्ट टाइम हमारे यूट्यूब चैनल से जुड़े, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक दिया हुआ, आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं, जहां पे आपको यूनिवर्सिटी संबंधित साथ ही साथ TDPG College से संबंधित सभी प्रकार के अपडेट्स व इन्फॉर्मेशन मिलते रहेंगे। जी हाँ स्टूडेंट्स, आइए बात करते हैं। जैसा हमने आपको स्टार्टिंग बताया कि TDPG College में जो भी बच्चे इंटर के बाद एडमिशन लेना चाहते हैं या फिर ग्रेजुएशन के बाद पोस्ट ग्रेजुएशन में एडमिशन लेना चाहते हैं या फिर आप एलएलबी में या फिर एलएलएम में एडमिशन लेना चाहते हैं, उन सभी स्टूडेंट्स के लिए एग्जामिनेशन फॉर्म TDPG College में फिल होना स्टार्ट हो गया है। आइए अब बात करते हैं जो आपका एग्जामिनेशन फॉर्म फिल हो रहा है वो आपको मालूम है कि यूजी कोर्सेज के लिए और पीजी कोर्सेज के लिए फिल हो रहा है। अगर हम बात करते हैं यूजी कोर्सेज में, तो यूजी कोर्सेज में आपके TDPG College में कौन-कौन से कोर्सेज चलते हैं? बीए चलते हैं, बीएससी चलते हैं, बीकॉम चलते हैं एंड बीएससी एग्रीकल्चर चलती है। ठीक है, ये आपकी चार फैकल्टीज हैं। इसके साथ साथ अगर हम पोस्ट ग्रेजुएट में बात करें तो यहाँ पे आपके एमए चलते हैं, एमएससी चलते हैं, एमकॉम चलते हैं एंड एमएससी एग्रीकल्चर चलते हैं। साथ ही साथ आपके बीएड व एमएड के भी क्लासेस चलते हैं, लेकिन बीएड और एमएड में आपके एडमिशन होने का जो प्रोसीजर होता है वो अलग होता है। जो आपके मालूम है कि जो आपकी बीएड एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट होता है उसके थ्रू आपका बीएड का एडमिशन होता है। प्लस एलएलएम में, सॉरी एमएड में, एमएड का यूनिवर्सिटी के द्वारा अलग से फॉर्म फिल होता है और उसके बाद उसका एक अलग एग्जामिनेशन डेट आता है, तो वहां पे आपको एमएड का एग्जामिनेशन फॉर्म फिल करना हो तो then आप एमएड कॉलेज से कर सकते हैं। ठीक है, अगर हम बात करते हैं साथ ही साथ आप बात करते हैं एडिशनल कोर्सेज में आपको एलएलबी और एलएलएम भी TDPG College में आपको अवेलेबल है।
ठीक है, अब बात करते हैं जैसे जिन बच्चों को वेटेज भी मिलता है। अब वेटेज कितने प्रकार के TDPG College मिलते हैं, तो आप देख सकते हैं पहला आपके है पीएच। पीएच मतलब होता है फिजिकली हैंडीकैप्ड। किसी बच्चों को पास यदि फिजिकली हैंडीकैप्ड है देन उसको TDPG College में वेटेज मिलेगा। साथ ही साथ फ्रीडम फाइटर या स्वतंत्रता सेनानी से है, कहने मतलब यदि उनके पेरेंट्स के फैमिली में फ्रीडम फाइटर रहा होगा देन उसको भी वेटेज मिलेगा। स्पोर्ट्स कोटा, स्पोर्ट्स कोटा भी है, यदि आप किसी खेल से संबंधित हैं, यदि आप कोई भी खेल खेलते हैं देन आप वहाँ पे भी TDPG College में आसानी से एडमिशन पा सकते हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करें ऐसे भी वेटेज मिलते हैं, यदि आप टीडी इंटर से अगर हम बात कर दें, यदि आप टीडी इंटर कॉलेज से पढ़े हुए हैं, यहाँ पे टीडी इंटर कॉलेज से पढ़े हैं, देन टीडी इंटर से यहाँ पे बात कर देते हैं टीडी इंटर से, ये देखिए अगर आप टीडी इंटर से पढ़े हैं और टीडी डिग्री में जाएंगे, टीडी डिग्री कॉलेज में आप एडमिशन लेना जाए लेने जाएंगे, देन आपको यहाँ पे पाँच नंबर का एडिशनल वेटेज मिलता है। यहाँ पे पाँच नंबर का एडिशनल, यदि आप टीडी इंटर के स्टूडेंट हैं, चाहे आप बॉयज़ के हो चाहे गर्ल्स के हो, टीडी इंटर गर्ल्स कॉलेज है, टीडी इंटर बॉयज़ कॉलेज है, तो यदि आप दोनों कॉलेज में किसी भी कॉलेज के हैं, यदि आप एडमिशन लेने जाएंगे टीडी डिग्री कॉलेज में, देन आपको एडिशनल पाँच नंबर का वेटेज मिलेगा। देखिए ये सब वेटेज जो होती हैं ये स्टूडेंट्स को पता नहीं होता, ये वेटेज कैसे और कब फिल करना है, और बच्चे फॉर्म फिल कर देते हैं, जहाँ पे ये सब उनके लॉस में हो जाते हैं। उसके बाद जब मेरिट बनती है तो पता चलता है कि अगर हम वेटेज अप्लाई करते हैं तो हमारा एडमिशन हो जाता है। इसलिए वेटेज को आपको काफ़ी इंपॉर्टेंस दीजिएगा, ठीक है। तो टीडी इंटर से इंटर से टीडी डिग्री भी जाएंगे तो आप आसानी से पाँच नंबर का वेटेज पा सकते हैं। इस प्रकार यदि फिजिकल हैंडीकैप्ड है, फ्रीडम फाइटर है, स्पोर्ट्स कोटा है, तो देन आपको अलग अलग वेटेज अवेलेबल है, वहाँ पे आप जाएंगे तो अब वेटेज के अनुसार आप वहाँ पे नंबर्स पा सकते हैं, ठीक है। आइए नेक्स्ट पॉइंट पे बात करते हैं। नेक्स्ट, यदि आप एंट्रेंस फॉर्म फिल करेंगे तो कितना फीस लगेगा? जो फीस होगा ऑनलाइन आपकी सेवन फिफ्टी रुपये एग्जामिनेशन एंट्रेंस एग्जाम की फीस है। कितनी? Seven fifty plus transaction charges, जो भी आपके ऑनलाइन ट्रांजेक्शन चार्ज लगे उसके साथ साथ साढ़े सात सौ रुपये जो कॉलेज की एंट्रेंस एग्जाम फीस है। ये आपको समझ में आया, ये आपको पता चल गया TD College में कौन कौन से कोर्सेज अवेलेबल है, साथ साथ हमें कैसे वेटेज मिलेगा। और एक वेटेज और है जो आप लोग को लिए कह सकते हैं कि नहीं इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट किसके लिए है, जिसके लिए वो आसानी से उनको मालूम है। जैसे यदि किसी भी स्टूडेंट्स के गार्जियन मम्मी या पापा, मदर या फादर कॉलेज में चाहे कर्मचारी हैं चाहे टीचर्स हैं, देन उनको पंद्रह नंबर का डायरेक्ट वेटेज मिलता है। कितने नंबर का? फिफ्टीन नंबर का डायरेक्ट वेटेज मिलता है। कहने का मतलब वो एग्जाम में बैठने से पहले ही पंद्रह नंबर पा जाते हैं, क्योंकि उनके पापा या मम्मी कॉलेज में क्या है, एज ए एम्प्लॉय वर्क करते हैं, ठीक है। तो ये नंबर आप सबके लिए नहीं है, ये उन्हीं लोग स्टूडेंट्स के लिए है जो जिनके पिता या माताजी कॉलेज में क्या करते हैं, एम्प्लॉय हैं, तो आपको पंद्रह नंबर मिलेगा। अब देखिए बात करते हैं, जैसे अब जो स्टूडेंट्स बीए में एडमिशन लेना चाहते हैं तो बीए में टोटल कितनी सीटें हैं, तो बीए की अगर हम बात करें तो बीए की टोटल TD College में सोलह सौ सात सीटें हैं। बीएससी की अगर बात करें तो टोटल नौ सौ इक्कीस सीटें हैं। बीकॉम की तीन सौ साठ सीटें हैं, एलएलबी की तीन सौ सीटें हैं, बीएससी एग्रीकल्चर की दो सौ बीस सीटें हैं, एमए की तीस सीटें हैं और साठ सीटें हैं। अब देखिए जो तीस सीटें और साठ सीटें कहने का मतलब होता है कि एमए अगर आप करेंगे तो एमए TD College से कई सब्जेक्ट्स में है, जैसे एमए हिंदी से आप कर लीजिए।
ज्योग्राफी से कर रहे हैं, मिलिट्री साइंस से कर रहे हैं, स्टैटिक्स से कर, मतलब तमाम प्रकार के सब्जेक्ट्स होते हैं जिससे आप एमए करते हैं। तो आप जैसे जो कोर्स चॉइस करेंगे तो वहाँ पे अलग अलग कोर्स के लिए अलग अलग सीटें अवेलेबल हैं, ठीक है। उसको हमने यहाँ पे देखिए एमएससी का हमने यहाँ पे बाकायदे डिटेल में लिख लिया, लेकिन एमए में काफ़ी ज़्यादा कोर्सेज होते हैं तो सभी कोर्सेज लिखना पॉसिबल नहीं होता। तो आप समझ सकते हैं कि जब आप एग्जामिनेशन फॉर्म फिल करने जाएंगे एंट्रेंस का, देन आपको पता चल जाएगा कि आप जिस सब्जेक्ट्स के भरेंगे तो उसमें आपकी तीस सीटें हैं या फिर सिक्सटी सीटें हैं, ठीक। अगर हम बात कर देते हैं एमएससी का, एमएससी में आपके टोटल कितने सीट हैं, यहाँ पे देखिए फिजिक्स में आपके पच्चीस सीटें हैं, मैथ में आपकी सिक्सटी सीटें हैं, केमिस्ट्री में आपकी फोर्टी फाइव सीटें हैं, बायोलॉजी में आपकी बायोलॉजी सॉरी बॉटनी में आपकी ट्वेंटी सीटें हैं, साथ ही साथ जूलॉजी में आपकी ट्वेंटी सीटें हैं, ठीक है। फिर से समझिए एमएससी में कितनी सीटें, फिजिक्स में एमएससी फिजिक्स बीस सीटें, एमएससी मैथ साठ सीट, एमएससी केमिस्ट्री पैंतालीस सीट, एमएससी बॉटनी बीस सीट, एमएससी जूलॉजी बीस सीट। अब बात करते हैं एमकॉम में। एमकॉम में आपकी कितनी सीटें हैं, एसटी सीटें हैं। एमकॉम में आपकी कितनी सीटें हैं, अस्सी सीटें हैं। साथ ही साथ बाकी एमएससी एग्रीकल्चर ये आपकी पंद्रह सीटें हैं और एलएलएम, एलएलएम में आपकी बीस सीटें। यहाँ पे एमएससी मैथमेटिक्स, ठीक है, एमएससी मैथमेटिक्स में आपके सिक्सटी सीटें हैं। समझ में आई बात। अब देखिए जो सीटें इतनी आपको पता चल गई। अब नेक्स्ट हम बात करने जा रहे हैं, यदि आप TD College में आप एडमिशन लेने जाएंगे तो कितना फी लगेगा, कितना फी लगता है। फी के लिए आप यहाँ पे देख सकते हैं, यदि आप बीए में एडमिशन लेना चाहते हैं, इसमें बीए में, तो बीए में जो आपकी फीस लगेगी बॉयज के लिए अड़तीस सौ चौदह रुपये लगेगा और गर्ल्स के लिए छत्तीस सौ बयासी रुपये लगेगा। बॉयज के लिए कितना लगेगा, अड़तीस सौ चौदह रुपये और गर्ल्स के लिए छत्तीस सौ बयासी रुपये। अब देखिए बीएससी, अब बीएससी में बात करते हैं, बीएससी दो होते हैं, बीएससी बायो और बीएससी मैथ। बीएससी बायो के अगर स्टूडेंट्स की बात करें, जितने भी बॉयज होते हैं उनकी जो फीस है उनतालीस सौ चौंतीस रुपए है, गर्ल्स की फीस कितनी है, अड़तीस सौ दो रुपए है। बीएससी मैथमेटिक्स में बात करें तो जितने बॉयज की फीस लगती है वो उनतालीस सौ चौदह रुपए लगती है और गर्ल्स की सैंतीस सौ बयासी रुपए लगते हैं, ठीक है। बीकॉम में बात करें तो बीकॉम में बॉयज की जो फीस लगती है अड़तीस सौ चौदह रुपए लगेगा और गर्ल्स के छत्तीस सौ बयासी रुपए। एलएलएम में बात करें, एलएलएम में आपके जो बॉयज होते हैं उनकी फीस लगेगी उनतालीस सौ चार रुपए और गर्ल्स की जो फीस लगेगी सैंतीस सौ चौबीस रुपए। बीएससी एग्रीकल्चर में बात करें, बॉयज की जो फीस लगेगी आठ हजार चौरानवे रुपए लगेगा और गर्ल्स की जो लगेगी उन्यासी सौ बासठ रुपए लगेगा। कितना, उन्यासी सौ बासठ। एमए में बात करें, एमए में आपकी जो फीस लगेगी वो अड़तालीस सौ चार रुपए लगेगा और गर्ल्स की जो फीस लगेगी छियालीस सौ चौबीस रुपए लगेगी। अगर एमएससी फिजिक्स की बात करें, एमएससी फिजिक्स में सभी स्टूडेंट्स की जो फीस लगेगी अड़तालीस सौ चार रुपए लगेगी बॉयज की और छियालीस सौ चौबीस रुपए लगेगी गर्ल्स की, ठीक है। अगर आप एमकॉम कर रहे हैं तो एमकॉम में जो बॉयज की फीस लगेगी अड़तालीस सौ चार रुपए और गर्ल्स की छियालीस सौ चौबीस रुपए। अगर बात कर देते हैं BSc sorry MSc agriculture, MSc agriculture में आपकी जो फीस लगेगी, जहां पे आपकी पंद्रह सीटें हैं, वहां पे अगर हम बात करें तीस हजार रुपए बॉयज के लिए भी, तीस हजार गर्ल्स के लिए भी। साथ ही साथ बात करें एलएलबी सॉरी एलएलएम का, एलएलएम में का आपका जो फीस लगेगी अड़तीस हजार रुपए बॉयज का लगेगा और अड़तीस हजार रुपए गर्ल्स की लगेगी। इस प्रकार आपने देख लिया कि आपके जो TDPG College का एंट्रेंस एग्जाम फॉर्म है वो फिल होना स्टार्ट हो गया है। आपके पास कितने कोर्सेज हैं जिसमें एडमिशन होने वाले हैं। साथ ही साथ हमने बता दिया वेटेज के क्या प्रोसेस है, कैसे कैसे आपको वेटेज मिलेंगे। नेक्स्ट हमने बात किया जो भी सब कोर्सेज होते हैं, कितनी सीटें हैं, बीए में कितनी सीटें हैं, बीएससी में कितनी सीटें हैं, बीकॉम में कितनी सीटें, एमए एमएससी एमकॉम में कितनी कितनी सीटें हैं। साथ ही हमने बात कर दिया फीसेस की, कितनी फीसेस लगेगी बॉयज की, कितनी फीसेस लगेंगी गर्ल्स की। अब आते हैं अपने लास्ट टॉपिक पे। लास्ट टॉपिक होगा हमारा एग्जाम। जो एंट्रेंस एग्जाम देंगे वो कैसा होगा, किस टाइप का होगा। देखिए जो एंट्रेंस एग्जाम होता है वो आपका कितने नंबर का होता है, वो हंड्रेड मार्क्स का होता है। कितने नंबर का, हंड्रेड मार्क्स का। और जो आपका एग्जाम टाइप होता है वो कैसा होता है, ऑब्जेक्टिव एग्जाम होता है। कहने मतलब आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस रहेंगे, सिर्फ बबल को फिल करना होगा। बबल्स को कैसे फिल करना है इसके लिए भी मैंने वीडियो बना रखा है, हम आपको लिंक उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, आप वहां पर चेक कर सकते हैं कैसे हम लोग एग्जामिनेशन फॉर्म फिल करने जाते हैं या एग्जाम देते हैं, देन हम लोग कैसे अपने एंट्रेंस एग्जाम में बबल को फिल करेंगे। बबल को फिल करते हुए काफी सावधानियां रखनी चाहिए। यदि आप जरा सा भी मिसअंडरस्टैंडिंग कर जाते हैं, मिस्टेक कर जाते हैं, देन आपको क्या हो जाता है, क्वेश्चंस गलत हो आता हुआ क्वेश्चन हम गलत कर लेते हैं। इसके लिए मैंने वीडियो बनाया है जिसका लिंक अभी हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे। साथ ही साथ मैं एंड स्क्रीन पे भी उसको लगा दूंगा, वहां से आप उस वीडियो को देख लीजिएगा कैसे हम एग्जाम में या फिर कोई भी एग्जाम जहां पे ऑब्जेक्टिव होती है बबल्स को फिल किया जाता है और बबल को फिल करते हुए कैसी कैसे सावधानियां बरतनी चाहिए। ठीक है, तो ऑब्जेक्टिव एग्जाम होगा, मैक्सिमम आप, आपका हंड्रेड नंबर का होगा और सभी क्वेश्चन आपके एक नंबर के होंगे। सभी क्वेश्चन कितने नंबर के होंगे, एक नंबर के होंगे। और यहाँ पे किसी भी प्रकार का कोई निगेटिव मार्किंग नहीं होती, तो निगेटिव मार्किंग नहीं होती, मैक्सिमम मार्किंग हंड्रेड नंबर और सभी क्वेश्चन कितने नंबर के, एक नंबर। तो कह सकते हैं जो मैक्सिमम मार्क हो गया वो हमारा क्या हो गया, हंड्रेड नंबर। तो हंड्रेड नंबर का आपका एंट्रेंस एग्जाम होने वाला है। तो हंड्रेड क्वेश्चन हंड्रेड नंबर का एग्जाम, निगेटिव मार्किंग नहीं है। नेक्स्ट बात करते हैं जो पेपर पैटर्न होगा। पेपर पैटर्न कैसा होगा, पेपर आपकी रीजनिंग होगा जिसमें आपको 20 क्वेश्चंस रीजनिंग मिलेगी, जिसमें रीजनिंग और जीके के लेके, हाँ रीजनिंग और जीके का लेकर आपको कितने क्वेश्चंस रहेंगे, 20 क्वेश्चन। 20 क्वेश्चन आपके लैंग्वेज के रहेंगे। अब देखिए लैंग्वेज आपके दो रहेंगे, हिंदी प्लस इंग्लिश। अब देखिए जो बच्चा हिंदी करना चाहेगा वो हिंदी का करेगा और जो बच्चा इंग्लिश करना चाहेगा इंग्लिश करना चाहेगा। यदि आप इंग्लिश का करेंगे देन आपको इंग्लिश का 20 क्वेश्चन, यदि आप हिंदी सेलेक्ट करेंगे तो आपको हिंदी का 20 क्वेश्चन करने होंगे। इस प्रकार आपको लैंग्वेज क्या करेंगे, लैंग्वेज का चॉइस करना पड़ेगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें, अगर हम बात करें सब्जेक्ट्स, यदि आप सब्जेक्ट्स का आपको 60 नंबर के क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। जैसे यदि आप बीए का एंट्रेंस एग्जाम फिल किया है तो बीए से संबंधित आपके क्वेश्चंस आपको 60 क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। यदि आप बीकॉम से एंट्रेंस एग्जाम फिल किए देन आपको बीकॉम से रिलेटेड 60 क्वेश्चन देखने को मिलेगा। यदि आप बीएससी के हैं देन आपको साइंस से रिलेटेड 60 क्वेश्चन देखने को मिलेगा। तो ये रही आपके पेपर पैटर्न, मतलब 20 नंबर आपके या 20 क्वेश्चन आपके जीके के होंगे, 20 क्वेश्चन आपके लैंग्वेज के होंगे और 60 क्वेश्चन आपके कैसे होंगे, सब्जेक्ट्स के होने वाले हैं। अगर हम पीजी स्टूडेंट्स के लिए बात कर लें, इसके लिए पीजी स्टूडेंट्स के लिए जितने भी पीजी स्टूडेंट्स हैं उन सबका जो 100 नंबर का क्वेश्चन होगा वो कंप्लीटली उनके सब्जेक्ट के बेस्ड होगा। कहने का मतलब जो उनका 100 क्वेश्चन होगा कंप्लीटली सब्जेक्टिव होगा। कहने का मतलब यदि आप एमएससी केमिस्ट्री का फॉर्म फिल किए हैं देन आपके 100 क्वेश्चन केमिस्ट्री के होंगे, फिजिक्स से फॉर्म करेंगे तो 100 क्वेश्चन आपके फिजिक्स के होंगे, बायोलॉजी के फॉर्म, जूलॉजी का फॉर्म फिल किया तो 100 क्वेश्चन आपके जूलॉजी का, अगर बॉटनी से तो 100 क्वेश्चन आपका बॉटनी का, मैथ से किए तो 100 क्वेश्चन आपके मैथ से होंगे। कहने का मतलब जितने भी पीजी के स्टूडेंट्स हैं उनको 100 टू 100 क्वेश्चन आपको अपने सब्जेक्ट से देखने को मिलने वाले हैं। इस प्रकार हमने आपको कह सकते हैं कि TDPG College में जो एंट्रेंस एग्जाम फॉर्म फिल हो रहा है उसकी संपूर्ण जानकारी अपने इस वीडियो में मैंने अवेलेबल करा दिया। अब हमको नहीं लगता कोई भी स्टूडेंट कोई भी स्टूडेंट्स TDPG College का एंट्रेंस एग्जाम फॉर्म फिल करना चाहता हो इससे अधिक जानकारी की उसे कोई भी जरूरत है, क्योंकि आपको हमने सभी चीजें बता दिया, कोर्सेज बता दिया, कितने नंबर ऑफ सीट्स हैं, कितना फीस लगना है, कितना आपका एग्जाम में कैसे कैसे क्वेश्चंस आने वाले हैं और एग्जाम का पेपर भी कैसा होता है, ऑब्जेक्टिव पेपर होगा, क्या पेपर पैटर्न होगा, हर एक चीज का विश्लेषण हमने अपने इस वीडियो में आपको करके बता दिया है। अभी एंट्रेंस एग्जाम फॉर्म फिल होना स्टार्ट हुआ है, इसकी अभी कोई लास्ट डेट नहीं है, इसकी कोई लास्ट डेट नहीं है कि अभी इसकी कोई लास्ट डेट आ गई है, ना ही अभी एंट्रेंस एग्जाम की क्या है डेट आई है। तो ठीक है, अभी ये दोनों चीजें आपको अवेलेबल नहीं है। इसी के साथ हम वीडियो को समाप्त करते हैं। अगर वीडियो आपको पसंद आएगी अपने सभी फ्रेंड के साथ जरूर शेयर करिएगा, किसी भी फ्रेंड को वीडियो शेयर करने में कंजूसी मत करिएगा और वीडियो का बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, जिससे सभी वीडियो के आपके नोटिफिकेशन आपको अपने इस प्लेटफॉर्म से तुरंत अवेलेबल हो जाए। Thank you, bye bye.